मां स्कंदमाता की पूजा से बृहस्पति ग्रह से कैसे शुभ फल पाएं, किस प्रकार मां की उपासना करें, पंडित जी से समझते हैं। पंडित जी, ऐसा कहा जाता है कि बृहस्पति ग्रह से शुभ फल मिलता है, बृहस्पति मजबूत होता है मां स्कंदमाता की पूजा से, तो कैसे करें पूजा, किन बातों का ध्यान रखें?
जैसा आपको पहले बताया कि बृहस्पति संतान कारक होता है और अगर बृहस्पति गड़बड़ है कुंडली में तो संतान होना भी कठिन है और संतान का योग्यता होना, संतान की सफलता होना भी कठिन हो जाता है, संतान सुख भी नहीं मिल पाता। तो किस प्रकार मां स्कंदमाता की पूजा करें कि बृहस्पति बेहतर हो और संतान पक्ष की मुश्किलें दूर हो जाएं। पीले वस्त्र धारण करके मां स्कंदमाता का ध्यान करें, उनके चित्र या मूर्ति के सामने बैठें। इसके बाद बृहस्पति के मंत्र का अधिक से अधिक जप करिएगा। ओम ग्रां ग्रीं ग्रौं सह गुरुवे नमः। ओम ग्रां ग्रीं ग्रौं सह गुरुवे नमः, इस मंत्र का जप करिएगा। इसके बाद माता से बृहस्पति ग्रह को मजबूत करने की प्रार्थना करिएगा। तो संतान पक्ष वाला जो आपका बृहस्पति है, ये बृहस्पति आपका मजबूत होता चला जाएगा। आप चाहें तो मां स्कंदमाता को एक सोने का या एक पीतल का छल्ला अर्पित करें और मां से प्रार्थना करने के बाद उस छल्ले को तर्जनी उंगली में धारण करें। ऐसा करने से भी आपका बृहस्पति प्रबल होगा और बृहस्पति संबंधी समस्याएं दूर होंगी।
अब बात तुला राशि की। शुक्र की ये राशि है। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा? नवरात्र के पांचवें दिन मां स्कंदमाता को पंडित जी हमें क्या विशेष प्रसाद अर्पित करना चाहिए?
जैसा कि हम सब जानते हैं कि हर दिन देवी को अलग-अलग भोग नवरात्रि में लगाया जाता है, तो मां स्कंदमाता को कौन सा भोग अर्पित करेंगे, कौन सा प्रसाद अर्पित करेंगे?
नवरात्रि की पंचमी तिथि पर जब देवी के पांचवें स्वरूप यानी मां स्कंदमाता की पूजा होती है तो माता को केले का भोग लगाना चाहिए। इसके बाद इसको प्रसाद के रूप में ग्रहण करिए। संतान और स्वास्थ्य, इन दोनों से संबंधित बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगी।
मां स्कंदमाता की कृपा से संतान प्राप्ति के लिए कौन से विशेष मंत्र का जाप वो लोग कर सकते हैं जिनके पास संतान नहीं है, पंडित जी से जानते हैं। पंडित जी, कौन सा वो विशेष मंत्र है जो हमें आज जाप करना चाहिए, मां स्कंदमाता की कृपा प्राप्त हो जाए और संतान प्राप्त हो?
एक बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर संतान प्राप्ति के लिए किसी मंत्र का जप करना चाहें, मां स्कंदमाता की कृपा मिले और देवी की कृपा से संतान हो, तो कौन सा मंत्र पढ़ेंगे? स्क्रीन पर देखिए मंत्र। नंद गोप गृहे जाता यशोदा गर्भ संभवा। नंद गोप गृहे जाता यशोदा गर्भ संभवा, ततस्तौ नाशयिष्यामि विंध्याचल निवासिनी। ततस्तौ नाशयिष्यामि विंध्याचल निवासिनी। ये मंत्र आप ज्यादा से ज्यादा देवी का ध्यान करके नवरात्रि में पढ़ें या नवरात्रि के बाद भी पढ़ें तो संतान की प्राप्ति आपके लिए आसान होगी।
अब वक्त है ऐसा क्यों जानने का। पंडित जी, ऐसा कहा जाता है कि मां स्कंदमाता की पूजा की जाए तो बृहस्पति तो मजबूत होता ही है, मंगल भी अच्छे फल देने लगता है, ऐसा क्यों?
ऐसा माना जाता है कि मां स्कंदमाता की पूजा से बृहस्पति बेहतर होता है, लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि मंगल भी अच्छा हो जाता है। ऐसा क्यों? देखिए, मां स्कंदमाता की पूजा से बृहस्पति का संतान वाला पक्ष बिल्कुल बेहतर होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर आप स्कंदमाता का स्वरूप देखें तो उनकी गोद में भगवान कार्तिकेय बैठे हुए हैं और भगवान कार्तिकेय की पूजा की जाती है मंगल को बेहतर करने के लिए। तो जब आप माता स्कंदमाता की पूजा करते हैं तो भगवान कार्तिकेय की भी चूंकि ऑटोमेटिकली पूजा हो जाती है, इसीलिए इनकी पूजा से मंगल भी बेहतर होता है।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।